Madhya Pradesh Waqf board के चुनाव को लेकर कांग्रेस विधायक आरिफ मसूद ने आवाज बुलंद की है। वक्फ बोर्ड में चुनाव नहीं होने को लेकर उन्होंने नाराजगी जाहिर की, जबकि एक मुस्लिम विधायक के स्थान पर भोपाल उत्तर से कांग्रेस विधायक आरिफ अकील को ही लिया गया है, जिसको लेकर एक बार फिर कांग्रेस के इन विधायकों की पुरानी अदावत सतह पर आ सकती है। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। आरिफ आरिफ के बीच उभरी पुरानी अदावत, विधायक आरिफ मसूद ने सरकार पर चलाए तीखे तीर। वक्फ बोर्ड में विधायक आरिफ अकील को लेने का विरोध, विधायक आरिफ मसूद ने दिया नियमों का हवाला। भोपाल के आवाम जानती है कि यहां के दो कांग्रेस के विधायक आरिफ अकील और आरिफ मसूद में सालों पुरानी अदावत है। समय समय पर यह दोनों ही मुस्लिम समाज के एक छत्र नेता होने का दावा पेश करते रहे हैं। ऐसे में मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड के चुनाव में बतौर एक मुस्लिम विधायक के रूप में सीधे आरिफ अकील को लेने का आरिफ मसूद ने बिगुल फूंक दिया है, जिसके पीछे उन्होंने नियमों को तोड़ने का हवाला दिया। विधायक आरिफ मसूद का कहना है कि जब दो विधायक थे तो चुनाव प्रक्रिया पूर्ण की जाना थी।
नहीं, मैंने ये कब कहा कि उनको सही बना दिया गया? मैं ये भी नहीं कह रहा। अब ये तो सरकार को जो भाएगा, आरिफ मसूद नहीं भाएगा तो उसे क्यों बनाएंगे? उनने आरिफ मसूद को सरकार से रहम की ज़रूरत है, ना भीख की ज़रूरत है, ना नॉमिनेशन की ज़रूरत है। मैं तो कह रहा हूँ चुनावी आदमी हूँ, चुनाव होना था। बात पार्टी क्या या बिना पार्टी की नहीं है, बात वक्फ बोर्ड की है, वक्फ संपत्तियों की है। बात इस बात की है कि एक लॉ क्या कहता है, जब आपने हाई कोर्ट के निर्देश पर इलेक्शन घोषित करे तो आपको इलेक्शन कराना चाहिए। इलेक्शन में जो जीते, इलेक्शन क्लियर होने के बाद आप कैसे किसी एक सदस्य को नामांकित कर सकते हो? ये कॉप्ट की परिभाषा इन चार चीज़ों में नहीं आती है, चाहे वो अधिवक्ता हो, चाहे पूर्व सांसद हो, चाहे मुतवल्ली हो, चाहे विधायक हो। इसमें कॉप्ट का कोई, मैंने तो पढ़ा जो अभी मैंने वक्त एक पढ़े, उसमें कहीं प्रावधान नहीं है। देखिए, साजिश तो यह है कि भय होगा उन्हें, क्योंकि अगर आरिफ मसूद अंदर बैठेगा तो बहुत सारी वक्फ की संपत्तियां जो बरसों से सब खाए दबाए बैठे, तो जाहिर है मेरे आने के बाद उन पर असर तो पड़ेगा।
विधायक आरिफ मसूद ने रिटर्निंग ऑफिसर HU Khan के स्थान पर दाऊद अहमद खान को रिटर्निंग ऑफिसर बनाने का भी विरोध किया और आने वाले वक्त में कोर्ट का दरवाजा खटखटाने की बात कही। Bureau report, MP news, Bhopal.